हे दोस्तों, जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में आपसे कहा था कि आप सोते वक्त गिरने जैसा महसूस करते हैं। दोस्तों, आप में से कई लोग सोच रहे होंगे कि मुझे तो ऐसा महसूस नहीं होता, लेकिन 60 टू 70% लोगों की लाइफ में एक ना एक बार ये मूवमेंट आता ही है और 10% लोगों को तो रोज़ ये महसूस होता है, बट ये रोज़ महसूस होना harmfull होता है। सो, चलिए मैं आप लोगों को बता देती हूँ, इस phenomenon को hypnic jerk कहते हैं। अब आप सोचेंगे ये hypnic jerk क्या है। इसमें क्या होता है कि जब सोते हैं आप लोग तो आपकी बॉडी फुल रिलैक्स हो जाती है और उस वक्त आपके ब्रेन को कुछ सिग्नल मिलते हैं किसी वजह से, तो आपकी बॉडी में contraction होता है, मसल्स में spasm होता है, जिसकी वजह से आपको अचानक से गिरने जैसा फील होता है और आप अचानक से उठ जाते हैं। सो चलिए जानते हैं इसके रीजंस क्या हैं। दोस्तों, इसके मेन रीज़न तो अभी मालूम नहीं हुए हैं, लेकिन ये कुछ थियोरीज पर डिपेंड करता है। सोते वक्त आपकी बॉडी रिलैक्स होती है और समटाइम्स sleep paralysis में चली जाती है। इस वक्त ये hypnic jerk जो है वो बॉडी के लिए अच्छा होता है ताकि आपको उस पैरालिसिस से निकाल सके। लेकिन इसके रीजंस में से कुछ रीजंस है emotional stress, कैफीन इंटेक यानी सोने से पहले चाय या कॉफ़ी का पीना, या फिर सोने से पहले ज़्यादा एक्सरसाइज कर लेना। अगर आप इस hypnic jerk को अवॉइड करना चाहते हैं तो इन रीजंस को भी अवॉइड करना होगा। सो, दोस्तों, अगर आपको मेरा ये फैक्ट अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.